जो cotton saree है उसके अंदर वर्क की डिमांड बहुत ज़बरदस्त आ गई है, तो वो भी साथ में मैं इनके कवर करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग वर्क जो है सूती साड़ी के अंदर बनाते हैं। सूती और cotton saree के अंदर दो तरीके के कॉटन आते हैं, एक सिंथेटिक कॉटन होता है और एक होता है प्योर कॉटन, जिसको सिर्फ और सिर्फ सूती बोला जाता है। ये पहला पीस जो मैं दिखा रहा हूँ ये थोड़ा सा स्पेशल है, थोड़ा डिफरेंट है। ए, कोई भी पॉलिस्टर धागा यूज़ नहीं किया हुआ है और कपड़े का बेस जो है नीचे वो सूती कॉटन है। ए, में वर्क का बूटा दिया हुआ है, एक में सिरोस्की का बूटा दिया हुआ है। बहुत प्यारी, बहुत खूबसूरत साड़ी लगती है। नीचे जरी का बॉर्डर है, वीविंग है ये। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अजमेरा, Ajmera Fashion Surat से एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Ajmera Fashion में। दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूं सूती साड़ी का कलेक्शन। काफ़ी वीडियोस में कमेंट आए हुए थे नीचे, सूती साड़ी के बारे में कुछ बताइए, जो प्योर सूती साड़ी होती है। सही शब्दों का यूज़ करूं, ऐसे सूती तो बोलते ही बोलते हैं, लेकिन cotton saree उनको आ, बोला जाता है नॉर्मल भाषा के अंदर। तो प्योर cotton saree जो आती है, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको जो कलेक्शन दिखाने वाला हूँ, कलेक्शन तो मैं नहीं दि, पूरा दिखा पाऊँगा आपको, लेकिन कुछ पीसेस मैं ज़रूर दिखाऊंगा जिससे आपको आइडिया लगे कि हम लोग क्या बनाते हैं। सूती साड़ी में पिछले दिनों में आज तक जो बिकते आया है, प्रिंटेड सूती साड़ी ही बिकती थी, लेकिन अब सूती साड़ी जो cotton saree है उसके अंदर वर्क की डिमांड बहुत ज़बरदस्त आ गई है, तो वो भी साथ में मैं इनके कवर करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग वर्क जो है सूती साड़ी के अंदर बनाते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा बातें नहीं करते हुए शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले एक बार फिर से कह देता हूँ, कुछ न कुछ करते रहिए, खाली मत बैठिए, समय का सदुपयोग कीजिए, भले ही वो व्यापार के लिए हो, भले ही वो पैसा कमाने के लिए हो, भले ही अपने दिमाग का नॉलेज बढ़ाने के लिए हो, कुछ भी कीजिए, लेकिन कीजिए। बुक्स पढ़िए, अच्छे अच्छे यूट्यूब वीडियोस देखिए, मोटिवेशनल वीडियोस देखिए, कुछ भी आप कीजिए, अपने आप को डेवलप करते रहिए, अपने आप को अपग्रेड करते रहिए, ज़माने के साथ चलते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहला जो पीस मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए सूती और cotton saree के अंदर दो तरीके के कॉटन आते हैं, एक सिंथेटिक कॉटन होता है और एक होता है प्योर कॉटन, जिसको सिर्फ और सिर्फ सूती बोला जाता है। ये पहला पीस जो मैं दिखा रहा हूँ ये थोड़ा सा स्पेशल है, थोड़ा डिफरेंट है। ये लीनन है, सूरती लीनन जिसको बोलते हैं, Surat में बना हुआ ये लीनन है। बहुत ही सुंदर फैब्रिक है, बहुत ही प्यारा पीस है, यूनिक। ये दोस्तों Surat में प्रिंट होता है, Surat में ही ये कपड़ा बनता है, एवरीथिंग Surat के अंदर होता है। तो ये एक, इसको भी कॉटन बोल के लोग बेचते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें, कॉटन और जो सिंथेटिक कॉटन होता है उसका फ़र्क मैंने पहले भी कई वीडियोस के माध्यम से आपको बताया है कि क्या फ़र्क होता है।
तो वो आप नहीं हो तो मैं आई बटन पे आपको उसका लिंक भेज दूंगा, आप क्लिक करके एक बार देखिएगा कि सिंथेटिक कॉटन और कॉटन के अंदर क्या फ़र्क होता है। अब मैं आ रहा हूँ प्योर कॉटन की साइड में। ये देखिए, ये प्योर कॉटन की साड़ी है जिसके ऊपर हमने वर्क किया हुआ है। वर्क धागे जो आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट विस्कोस धागे यूज़ किए हुए हैं, कोई भी पॉलिस्टर धागा यूज़ नहीं किया हुआ है। और कपड़े का बेस जो है नीचे वो सूती कॉटन है, लगभग ये समझिए बासठ बासठ की क्वालिटी है ये, सिक्सटी टू बाई सिक्सटी टू। और साड़ी पहनने के बाद दोस्तों कुछ उस तरीके की लगेगी। कॉटन की साड़ी की फोल्डिंग बहुत मायने रखती है, जो इसकी जो चरक करी जाती है, जो पॉलिश करी जाती है, जो ये कड़कनेस आप देख रहे हैं ये cotton saree के अंदर होती है। अगर एक बार साड़ी खुल जाती है तो इसको वापस से चरक करवाना पड़ता है, तो ज़रा आप ध्यान रखिए दोस्तों। इसीलिए मैं ये साड़ी आपको ज़्यादा खोल के नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन फ़ोटो साथ में मैंने रखे हुए हैं जिससे कि साड़ी की चरक और पॉलिश ख़राब ना हो। फ़ोटो साथ में रखे हुए हैं जिससे कि आपको उसकी डिज़ाइन का पूरा आइडिया लगे। तो नेक्स्ट पीस, ये मैंने वर्क के बारे में शुरू में ही आपको बोला, कॉटन के ऊपर वर्क आपने आज तक नहीं देखा होगा पीछे के टाइम पे, लेकिन अभी Surat के अंदर जो ट्रेंड है चला हुआ है सूती ये cotton saree के ऊपर वर्क की बहुत ज़बरदस्त डिमांड है, क्योंकि आने वाला पीरियड जो है सामने ये लगन का पीरियड है, मैरिज सीज़न का पीरियड है। नेक्स्ट पीस लेता हूँ, वो भी वर्क ही किया हुआ है। वर्क में भी आपको डिफरेंट डिफरेंट वर्क नज़र आने वाला है, एम्ब्रॉयडरी के साथ किया हुआ है। इसके ऊपर सिरोस की वर्क, बहुत ही सुंदर और बहुत ही लाजवाब साड़ी है दोस्तों। ये सिरोस की वर्क आप देख सकते हैं, एम्ब्रॉयडरी के अलग अलग बूटों के अंदर में वर्क का बूटा दिया हुआ है, एक में सिरोस्की का बूटा दिया हुआ है। बहुत प्यारी, बहुत खूबसूरत साड़ी लगती है। नीचे जरी का बॉर्डर है, वीविंग है ये, और लुक साड़ी का कुछ इस तरीके का आने वाला है। तो दोस्तों ये वर्क की साड़ियाँ हैं जो मैं आज आपको दिखा रहा हूँ, अलग अलग दिखा रहा हूँ, अलग अलग मैचिंग आती है इसके अंदर, अलग अलग वीविंग आती है इसके अंदर। ये देखिए, ये साड़ी देखिए आप, ये पूरे में वीविंग है, ये आप देख सकते हैं लाइनिंग जो बनी हुई है ये वीविंग है पूरी साड़ी के अंदर। ये मैचिंग आती है, महाराष्ट्र खूब ज़्यादा बिकती है ये मैचिंग, केरला खूब ज़्यादा बिकती है। Pink, lemon, sea green, peach, purple, sex, ये कलर इसके अंदर आते हैं, छह कलर की मैचिंग रहती है। पर्टिकुलर पीस की अगर मैं बात करूं तो ये आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही यूनिक पीस है। पहनने के बाद तो बहुत ही खूबसूरत साड़ी लगती है ये। देखिए दोस्तों, सूती के अंदर अगर बात करूं पटोला वगैरह की, तो अभी जो मैरिज सीजन चल रहा है उसमें रेड मैरून साड़ियों की डिमांड बहुत ज़बरदस्त रहती है। ये भी बहुत खूबसूरत साड़ी है। ये देखिए, इस पर झालर जो हमने लगाई है, मैं एक बार खोल के दिखाता हूँ पीस आपको, जिससे कि आपको इसका लुक पूरी तरीके से नज़र आए। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर झालर लगी हुई है और पूरी साड़ी बहुत ही प्यारी और बहुत ही खूबसूरत लगती है। ये देखिए, ये अभी जो सामने सीज़न है पटोला साड़ी जिसको बोला जाता है, पूरा विविंग है दोस्तों। ये देख सकते हैं आप, ये पूरा जरी का काम किया हुआ है इसके अंदर। ये देखिए दोनों साइड से आपको नज़र आने वाला है। ये फुल जरी है, प्रिंटेड कहीं नहीं है इसके अंदर और हंड्रेड परसेंट वीविंग के दरमियान ही जो भी कलर्स वगैरह यूज़ करके बनाए हुए हैं वो वीविंग के दरमियान ही बनाए हुए हैं। और इसके बाद आता हूँ मैं दोस्तों प्रिंटेड साड़ी के ऊपर, जो कि आज तक आप लोगों देखते आए हैं कि प्रिंटेड साड़ी तो इसके अंदर कॉटन में खूब चलती ही है। ये एक स्टेट अगर मैं बात करूँ तो लगभग ये समझिए उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड, तमिलनाडु, यहाँ पे ये बहुत ज़बरदस्त बिकता है। कुछ स्टेट ऐसे हैं जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कॉटन ही बिकता है, सिंथेटिक कपड़ा सिर्फ ये समझिए पर्टिकुलर कुछ समय के लिए बिकता है, लेकिन कॉटन की डिमांड हमेशा बनी रहने वाली है दोस्तों। सामने गर्मी का पीरियड है तो ये तो बिकने ही बिकने वाली चीज़ है। ये प्रिंटेड साड़ी है कॉटन की, अलग अलग डिज़ाइन आती है, अलग अलग एरिया के टेस्ट होते हैं। साउथ में जो बिकता है वो नॉर्थ में नहीं बिकता है, ये चीज़ का आप खास ख्याल रखें। बच्चे हमारे गाइड करेंगे आपको, अगर आप साउथ से हैं तो आपको साउथ का ही टेस्ट दिया जाएगा और अगर आप नॉर्थ में कहीं से हैं तो आपको नॉर्थ का ही टेस्ट दिया जाएगा। ये इस साड़ी का ब्लाउज़ है जो अलग से कट रहता है और ये पूरी साड़ी है। ये भी साड़ी का मैं अगर ये पीस खोल के मैं आपको दिखाना चाहूँगा क्योंकि इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स यूज़ किए हुए हैं। ये देखिए, ये साड़ी हाफ हाफ साड़ी इसको बोल सकते हैं आप। बहुत सुंदर साड़ी है, बहुत ही यूनिक साड़ी है। ये इसका ब्लाउज मैंने दिखाया आपको। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो ये देखिए पीस, ये भी बहुत सुंदर पीस है। इसके अंदर छोटी बूटी का टेस्ट भी आता है। विडोज़ के लिए, विडो जो होती है उनके लिए अलग टेस्ट होता है। वाइट कलर की साड़ी आती है, अभी मुझे शायद दिख नहीं रही है यहाँ पे, लेकिन वो भी स्टॉक बहुत ज़बरदस्त बिकता है। ये ये वाइट साड़ी स्पेशल भी इसके अंदर आती है और कॉटन में भी वाइट साड़ी आती है। आ, सभी तरीके का कलेक्शन आपको हमारे यहाँ मिलने वाला है, लेकिन एक वीडियो में सब चीज़ दिखा पाना पॉसिबल नहीं होता है। इसके लिए मैं खाली जानकारी आपको दे दे रहा हूँ। ये पूरा डिपार्टमेंट जो आप देख रहे हैं, मैं चाहूँगा कि आप एक बार दिखाएं यहाँ से लेके यहाँ तक। ये सिर्फ सैम्पलिंग का डिपार्टमेंट है, यहाँ पे सैम्पल्स रहते हैं। यहाँ पे जो आप गोडाउन में देखेंगे तो आपको कॉटन का भंडार पूरा नज़र आने वाला है। ये यहाँ पे हम लोग सेट रखते हैं। तो अगर कॉटन की आपको कहीं भी ऐसा लगता है कि कॉटन की डिमांड आपके यहाँ है और कॉटन आपके यहाँ खूब चलता है, आप उड़ीसा से हैं, आप झारखंड से हैं, आप अगर राजस्थान से हैं तो सोचना ही नहीं है, कॉटन ज़बरदस्त बिकता है। आप अगर तमिलनाडु से हैं तो कॉटन ज़बरदस्त बिकता है। तो ये कुछ एरिया हैं पर्टिकुलर, इनके बारे में अगर ज़्यादा जानकारी आपको चाहिए तो स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ है, उस नंबर पे आप एक कॉल कीजिए, हमारी टीम आपको पूरी तरीके से गाइड करेगी। अगर आप ऑनलाइन प्रोडक्ट मंगवाना है तो भी आप हमारे यहाँ से मंगवा सकते हैं। आज जो अवेलेबल टेस्ट होगा वो आपको WhatsApp के ज़रिए पीडीएफ बना के भेजा जाएगा, उसमें से आप सेलेक्ट करके वापस भेज दीजिए हमारे बोर्डलाइन मेंबर्स को, वो आपको एक एस्टिमेट बना के देंगे। उतना अमाउंट अगर आप हमारे अकाउंट में क्रेडिट करवा देते हैं तो आपका माल यहाँ से भेज दिया जाएगा। आप यहाँ आके लेते हैं या आप ऑनलाइन परचेज करते हैं, माल जब तक आपको मिल नहीं जाएगा तब तक उसकी जवाबदारी हमारी रहेगी। रास्ते में भगवान ना करे किसी तरीके का कोई एक्सीडेंट या कोई बनाव बनता है तो हम या तो आपका पैसा वापस आपको करेंगे या फिर आपको नया माल भेजेंगे। हम 100% इंश्योरेंस करके भेजते हैं इंश्योरेंस कंपनी से, लेकिन क्लेम आने में समय लगता है, लेकिन आपको परेशानी ना हो इसलिए इमीडिएट हम उसका निकाल कोई भी निकालते हैं। तो बिल्कुल निस्फिक्र होके आप परचेज कर सकते हैं, वहाँ बैठे परचेज कर सकते हैं या यहाँ आके परचेज कर सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ट्रांसपोर्टेशन जो है, भाड़ा जो लगता है वो आपको पे करना है, वो वहाँ जाने के बाद आपको पे करना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मैं जो बात आप लोगों तक पहुँचाना चाहता हूँ वो पहुँचा पाया हूँ पूरी तरीके से। और कॉटन का जो डिपार्टमेंट आज मैंने आपको दिखाया है, उसमें जो टेस्ट मैंने आपको दिखाए हैं, उसमें जो डिज़ाइंस और कलेक्शन आपको दिखाया है, उससे मैं समझा पाया हूँ आपको कि हम लोग कॉटन में क्या चीज़ डेवलप करते हैं, क्या चीज़ बनाते हैं। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से एक बार कहूँगा, कुछ न कुछ करते रहिए ज़िंदगी में। ईश्वर ने सबको 24 आवर्स दिए हैं, मैंने उनको तीन भागों में बांटा है। Eight plus eight plus eight, आठ घंटे आप जो काम करते हैं, आप स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई के लिए, आप अगर बिज़नेस करते हैं तो आपको ऑफिस के लिए, आप अगर नौकरी करते हैं तो आपको जॉब पे जाने के लिए, ये आठ घंटे सबको देने होते हैं। दूसरे आठ घंटे रेस्ट करने के लिए होते हैं, सोने के लिए होते हैं, शरीर को आराम देने के लिए होते हैं। बाकी बचे हुए जो आठ घंटे होते हैं उसमें आप क्या करते हैं ये आपकी ज़िंदगी तय करता है। तो ये बाकी बचे हुए आठ घंटे बहुत मायने रखते हैं दोस्तों। जो सब काम बाकी आठ आठ घंटे में आप करते हैं वो मजबूरी बस करते हैं। शरीर को आराम देना ज़रूरी है, नौकरी करते हैं तो ऑफिस जाना ज़रूरी है, पैसा कमाना ज़रूरी है, बिजनेस करते हैं तो, लेकिन ये आठ घंटे आपके आने वाला फ्यूचर डिसाइड करते हैं कि इन आठ घंटों में आप क्या करते हैं। तो दोस्तों, जो बचे हुए आठ घंटे हैं उनको यूज़ कीजिए, कुछ ना कुछ ज़रूर कीजिए। अगर कपड़े का बिजनेस करना चाहते हैं तो एक नंबर दिया हुआ है, उस पर कॉल कीजिए, हमारी टीम आपको पूरी तरीके से गाइड करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो। नमस्कार, जय जिनेंद्र।